जय हिंद। आज की इस video में जानेंगे कि आधार की ओर से एक अपडेट आया हुआ है। अपडेट ये है कि जितना भी लोगों ने अपना आधार कार्ड बनवाया है सभी को जो है डॉक्यूमेंट अपडेट्स करना होगा। ये जो डॉक्यूमेंट अपडेट्स होगा इसका जो लास्ट डेट है वो 14 सितंबर 2024 तक रखा गया है। अगर 14 सितंबर 2024 तक आप डॉक्यूमेंट अपडेट्स कर लेते हैं तो आपको फ्री ऑफ कॉस्ट में मतलब कि फ्री में आपका हो जाएगा। लेकिन उसके बाद अगर डेट नहीं बढ़ता है तो आपको कुछ ना कुछ चार्ज दे देना होगा। और ये जो डॉक्यूमेंट अपडेट्स होता है इसमें कुछ आपको डॉक्यूमेंट अपलोड करना होता है। और ये जो डॉक्यूमेंट अपडेट्स आपका होगा ये खुद से आप अपने घर बैठे अपने मोबाइल लैपटॉप के माध्यम से कर सकते हैं या फिर आधार सेंटर पे भी जाके कर सकते हैं। ठीक, तो कैसे आप खुद के माध्यम से, अपने मोबाइल के माध्यम से, लैपटॉप के माध्यम से कैसे आप डॉक्यूमेंट अपडेट्स करेंगे, इसके साथ कौन-कौन से डॉक्यूमेंट अपलोड करेंगे, कैसे क्या करना है, complete process step by step हम आप सभी को बताने वाले हैं। ये video हर किसी के लिए ज़रूरी होने वाला और हर किसी को ये डॉक्यूमेंट अपडेट करना ही होगा, चाहे जितना भी लोगों ने ये डॉक आधार कार्ड बनवाया है सभी को डॉक्यूमेंट अपडेट करना है। तो चलिए जानते हैं स्टेप बाय स्टेप पूरा प्रोसेस।
पहले आपको माई आधार की Official Website पे आ जाना है। यहाँ पे आने के बाद आपका जो इंटरफेस रहेगा कुछ इस प्रकार से यहाँ पे शो करेगा। इस वेबसाइट का लिंक हम आपको video के डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, वहाँ से आप डायरेक्ट आ सकते हैं, या नहीं तो आपको आना है अपने गूगल में टाइप करना है my Aadhaar dot U I D A I dot G O V dot in. Type करने के बाद आप होम पेज इस प्रकार से आपका शो करेगा। ये वेबसाइट आप यहाँ पे हिंदी में कर सकते हैं, इंग्लिश में भी कर सकते हैं। आपको जिस भी लैंग्वेज में सही लगे उस लैंग्वेज में आप इस वेबसाइट को रखेंगे। नीचे आएंगे, यहाँ पे देखिए डॉक्यूमेंट अपडेट का ऑप्शन मिलेगा और यहाँ पे लास्ट डेट भी बता दिया गया है, 14 सितंबर 2024 तक आपका फ्री ऑफ कॉस्ट रहेगा। उसके बाद आपको जो है कुछ ना कुछ चार्ज आपको लगेगा। यहाँ पे आने के बाद आपको देखिए लॉगिन का ऑप्शन मिलता है, यहाँ पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आपका जो है एक नया वाला पेज आएगा। यहाँ पे देखिए कैप्चर अगर आपका नहीं आएगा तो थोड़ा सा वेट करना है, हो सके तो दोबारा से पेज को रिफ्रेश कर देंगे। जब पेज को रिफ्रेश करेंगे तो आपका यहाँ पे जो है कैप्चर आ जाएगा। यहाँ पे आधार नंबर फिल करेंगे, इस कैप्चर को यहाँ पे फिल करेंगे, लॉगिन विथ ओटीपी पर क्लिक करेंगे। आपके आधार के साथ जो भी मोबाइल नंबर लिंक रहेगा उस पर ओटीपी आएगा, ओटीपी को फिल करके लॉगिन आप कर देंगे। लॉगिन करने के बाद जो है आपका जो है इंटरफेस कुछ इस प्रकार से रहेगा। यहाँ पे जो आपका एक फ़ोटो लगा हुआ रहेगा आपका, और यहाँ पे सर्विसेज के नीचे में देखिए सारा सर्विसेज आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। यहीं पे देखिए आपको ऑप्शन मिलेगा डॉक्यूमेंट अपडेट का। यहाँ पे आप ध्यान रखेंगे ये जो डॉक्यूमेंट आप अपडेट करेंगे अभी आप ऑनलाइन के माध्यम, जैसे कि हम जो अभी ऑनलाइन के माध्यम से कर रहे हैं, ओटीपी के माध्यम से खुद से कर रहे हैं, तो यहाँ पे फ्री ऑफ कॉस्ट लगेगा। लेकिन अगर आप आ, आपके आधार के साथ मोबाइल नंबर लिंक नहीं रहेगा तो आपको आधार सेंटर जाके ये डॉक्यूमेंट अपडेट करवाना होगा, और अपडेट करवाना ज़रूरी है, सभी को करवाना होगा। तो आपको वहाँ पे पचास रुपया चार्ज लगेगा, ये हम पहले भी बताए थे। और यहाँ पे जो है कि आपको क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपका जो है आगे का जो है इंटरफेस रहेगा कुछ इस प्रकार से यहाँ पे देखने को मिलेगा। यहाँ पे आपको जो है नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक करना होगा। उसके बाद यहाँ पे कुछ इंस्ट्रक्शन यहाँ पे आपको मिल जाएगा, तो यहाँ पे आपको नेक्स्ट करना है।
नेक्स्ट करने के बाद यहाँ पे देखिए please verify your demographic update. Demographic update में आपका नाम, आपका जेंडर, आपका डेट ऑफ बर्थ, आपका एड्रेस आता है। इसको एक बार चेक करना है। अगर इसमें सारा चीज़ आपका सही है, इसके साथ आपको डॉक्यूमेंट भी अपलोड करना होगा। कौन कौन से डॉक्यूमेंट अपलोड करना है वो हम आपको बताएंगे। अगर ये सारा चीज़ आपका सही है तो यहाँ पे एक ऑप्शन मिलता है टिक करने के लिए, तो आप टिक करेंगे और नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। अगर आपका कुछ गलती रहेगा तो फिर आपको आधार सेंटर जाके ही जो है अपडेट करवाना होगा, वहाँ से आपका सुधार भी हो जाएगा। उसके बाद देखिए ये सारा चीज़ आपका हो जाएगा, यहाँ पे टिक कर देंगे। उसके बाद नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। जैसे ही नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे देखिए आपको गाइडलाइन आपको बताया गया है डॉक्यूमेंट अपलोड। इसमें जो डॉक्यूमेंट हम अपलोड करेंगे उसके बारे में यहाँ पे बताया गया है। सबसे पहले डॉक्यूमेंट जो आप अपलोड करना है आपको दो एम बी तक में आपका होना चाहिए। फाइल का जो साइज रहेगा दो एम बी तक, और ये फाइल का जो नाम रहेगा वो J P E G, P N G या पी डी एफ फाइल में आप अपलोड कर सकते हैं। उसके बाद सबसे पहला जो यहाँ पे आपको लगेगा प्रूफ ऑफ आइडेंटिटी, यानी कि प्रूफ ऑफ आइडेंटिटी के लिए यहाँ पे डॉक्यूमेंट अपलोड करना है। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे सारा लिस्ट आपको देखने को मिल जाएगा। या आप जो इसमें कौन-कौन से डॉक्यूमेंट अपलोड करेंगे। सबसे पहले देखिए यहाँ पे जो है प्रूफ ऑफ आइडेंटिटी में ड्राइविंग लाइसेंस का आपको ऑप्शन मिल जाता है। इसके अलावा देखिए यहाँ पे पैन कार्ड की ऑप्शन मिल जाता है। इसके अलावा भी जैसे कि यहाँ पे marksheet, certificate issue by recognised board of education university, deemed university, यानी कि जो भी हो ये आप देख लेंगे। उसके बाद देखिए यहाँ पे पैन कार्ड आपको मिल जाता है। उसके बाद फोटो आईडी कार्ड मिल जाता है, राशन कार्ड हो गया आपका, या फिर ऑनलाइन वाला राशन कार्ड आपका हो गया, या फिर S C S T O B C certificate जो इशू बाय सेंट्रल गवर्नमेंट या स्टेट गवर्नमेंट द्वारा किया गया वो आप यहाँ पे देख सकते हैं। नीचे तरफ आएंगे, यहाँ देखिए एस एल सी जिसको स्कूल लिविंग सर्टिफिकेट बोला जाता है, ये आप देख सकते हैं, ठीक ना। और यहाँ पे बहुत सारा डॉक्यूमेंट आपको देखने को मिल जाता है। हम जो यहाँ पे अपलोड करने वाले हैं वो हम यहाँ पे वोटर आइडेंटिटी कार्ड, मेरे पास जो है ऑनलाइन डाउनलोड किया हुआ ई वोटर आइडेंटिटी कार्ड है, ठीक ना। दोनों साइड का हम जो है आ, उसको स्कैनिंग करके एक पीडीएफ के माध्यम से जो है बना के रखे हैं दो एमबी से कम का साइज में, उसको हम यहाँ पे अपलोड करेंगे। तो यहाँ पे हम इस वाले वोटर ई वोटर कार्ड के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ से आपसे पूछा जाएगा, यहाँ पे आपको ओके कर देना है। ओके करने के बाद नीचे आएंगे, यहाँ पे देखिए व्यूज डिटेल अपलोड, यहाँ पे आपको क्लिक करना होगा। उसके बाद कंटिन्यू टू अपलोड के ऑप्शन पे क्लिक करना होगा। यहाँ पे हम जो ओपन के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, अगर आपका सारा चीज़ सही रहेगा, मतलब कि फाइल सही रहेगा और फाइल का जो साइज दो एम बी से कम में बोला है वो अगर आपका सही रहेगा तो यहाँ पे देखिए आपका ग्रीन टिक लग जाएगा, ठीक। अगर आप इसको डिलीट करना चाहते हैं तो यहाँ पे क्लियर पे क्लिक करेंगे, आपका हट जाएगा। नीचे की तरफ आएंगे और यहाँ पे देखिए पहले जो हम यहाँ पे अपलोड किए थे ये था मेरा प्रूफ ऑफ आइडेंटिटी, जिसमें हम वोटर कार्ड अपलोड किए थे। और नीचे की तरफ आएंगे, अब हम आप अपलोड करेंगे प्रूफ ऑफ एड्रेस, मतलब मेरा एड्रेस को प्रूफ करने के लिए यहाँ पे क्लिक करेंगे, सेम प्रोसेस, और यहाँ पे एड्रेस से जुड़ा हुआ यहाँ पे डॉक्यूमेंट आपको मिल जाता है। तो आपके पास जो भी डॉक्यूमेंट रहेगा इस लिस्ट में खोज करके उसी डॉक्यूमेंट को आप यहाँ पे आप देंगे। जैसे कि ऊपर में अभी हम जो है वोटर कार्ड अपलोड किए थे और इसमें भी हमको जो वोटर कार्ड का ऑप्शन मिल रहा है तो यहाँ पे हम वोटर कार्ड को यहाँ पे दे देंगे। और आपको यहाँ पे ध्यान रखना होगा, ऊपर वाला में अगर आपका जो ऑप्शन मिल रहा है वो दीजिए, अगर नीचे में अगर आपका वो आपका नहीं मिल रहा है, जो मिल रहा है, जो भी डॉक्यूमेंट आपके पास है जो मिल रहा है उसको यहाँ पे दीजिए।
पहले यहाँ पे सेलेक्ट कीजिए, ओके कीजिए, उसके बाद फिर से व्यूज के ऊपर पे क्लिक कीजिए, कंटिन्यू पे क्लिक कीजिए और यहाँ पे जो है आपको देखने को ऑप्शन मिल जाएगा। यहाँ पे आपका फाइल सेलेक्ट कीजिए और ओपन कीजिए, आपका यहाँ पे हो जाएगा। उसके बाद देखिए यहाँ पे आपको टिक करना होगा, नेक्स्ट का ऑप्शन आपको आ जाएगा, नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। उसके बाद देखिए यहाँ पे पूछा जाता है please confirm your demographic details, मतलब कि आपने जो भी डिटेल सारा चीज़ आपने चेक किया है वो सब आपका सारा चीज़ सही है और आपने जो भी डॉक्यूमेंट को सिलेक्ट किया तो वही डॉक्यूमेंट आपने अपलोड किया है। उसके बाद ओके के ऑप्शन पे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे देखिए आपको लिखा हुआ मिल जाएगा dear resident this service is free of cost till यानी कि 14 सितंबर 2024 तक, यानी कि 14 नौ 2024 तक आपका फ्री ऑफ कॉस्ट है। इसलिए यहाँ पे जो हमसे पेमेंट नहीं मांगा गया, लेकिन अगर आप आधार सेंटर से जाके अपडेट करवाएंगे तो आपको पचास रुपया चार्ज लगेगा। और अगर चौदह नौ दो हज़ार चौबीस के बाद आप करवाते हैं तो हो सकता है इसके बाद अगर चार्ज आपसे भी मांगा जाए, इसलिए इस डेट से पहले ही आपको कर देना है अपडेट। लास्ट में यहाँ पे जो है सबमिट का ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पे जो थोड़ा सा टाइम लेगा, ये देखिए कुछ इस प्रकार से जो आपका होगा और यहाँ पे जो आपका हो चुका है सक्सेसफुली जो आपका हो चुका है। आप चाहे तो यहाँ पे क्लिक करके आप जो एक्नॉलेजमेंट को डाउनलोड कर लेंगे। ठीक, डाउनलोड करने के बाद देखिए यहाँ पे आपको जो है गो टू डैशबोर्ड का ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पे आप क्लिक करेंगे। उसके नीचे की तरफ आएंगे, यहाँ पे देखिए मेरा जो आ चुका है, जैसे कि यहाँ पे अभी आप सब देख पाएंगे। जैसे कि यहाँ पे देखिए सर्विस नाम मेरा आ गया, ठीक। उसके बाद देखिए यहाँ पे एस आर एन मतलब कि आपका जो हो गया सर्विस रिक्वेस्ट नंबर, ये आपको मिल जाएगा। आ, किस डेट को आपने अप्लाई किया तो वो यहाँ पे मिल जाएगा और स्टेटस आपका क्या है वो यहाँ पे मिल जाएगा। देखिए वेरिफिकेशन स्टेज पे आपका अभी आ, हुआ है, इसलिए यहाँ पे वेरिफिकेशन स्टेज आपको देखने को मिल रहा है। अगर आपका कंप्लीट हो जाएगा, पूरी तरीके से वेरीफाइड हो जाएगा, तो यहाँ पे आपका कंप्लीट शो होने लगेगा, ठीक ना। इस प्रकार से खुद के माध्यम से आप जो है घर बैठे अपना वोटर कार्ड यानी कि सॉरी Aadhaar card में डॉक्यूमेंट अपडेट कर सकते हैं। इससे जुड़ा हुआ कोई भी अगर आपको कन्फ्यूजन हो तो video नीचे comment कीजिए, आपको रिप्लाई जरूर मिलेगा। video को लास्ट तक देखने के लिए धन्यवाद, thank you so much. मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक के लिए जय हिंद और जय भारत।